ठीक है निखिल जी, thank you. Hello बच्चों, नमस्कार, गुड इवनिंग। तो how are you and कैसे हैं आप सभी और पढ़ कैसे रहे हो? DSSSB के एग्ज़ाम का तो अब एडमिट कार्ड भी आने लगा है, तो जल्द से जल्द uh, जो भी बच्चा उसकी तैयारी कर रहा है तो बिल्कुल तैयार हो जाइए, एग्ज़ाम हो जाएगा। और आज DSSSB के नए चेयरमैन का भी रिक्रूटमेंट हो गया है, तो उम्मीद करती हूँ जो पीजीटी की वैकेंसी में डिले हो रहा था वो जल्द ही आ जाएगी अब नेक्स्ट वीक में, ठीक है। तो शशि गुड इवनिंग, समृद्धि, पंकज नमस्ते, श्वेता, अर्चना, सबको नमस्कार। हाँ रोहित बढ़िया, हम्म आ, सही पढ़ रहे हो। जो लो रोज़ क्लासेस होती हैं उनको रिवाइज़ किया करो, नोट्स बनाया करो। और ये जो क्लासेस चल रही हैं teaching methodology की, ये आपके DSSSB PRT part B उसमें काम की रहेगी। मैंने बहुत सारे पिछले प्रश्न पत्र देखे हैं और टॉपिक से रिलेटेड सवाल भी क्लास में लेकर आती हूँ वहीं से, और सुपर टेट के तो ये हैं ही काम की, ठीक। तो समझ गए? अच्छा, सुपर टेट में कितने मार्क्स का आता है Teaching Skill वो बता दीजिए। और DSSSB PRT में तो देखिए सौ मार्क्स का सब्जेक्ट स्पेसिफिक में आता है, तो उसमें कुछ ऐसे डिवाइड ही नहीं है, पाँच का आएगा, दस का आएगा, कितना भी आ सकता है, है ना। मैं ठीक हूँ धीरज, ठीक। तो सभी बच्चों को नमस्कार और अब आज पढ़ते हैं, ठीक है। वैसे रोज़ ही पढ़ते हैं मगर आज जो है आ, बिल्कुल स्पेसिफिक होकर चीज़ें करेंगे, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि बहुत बेसिक है। अल्टीमेटली एड्स हैं ये, मतलब Teaching Aids और Teaching Principles की हम बात करेंगे, यानी शिक्षण के क्या सिद्धांत होते हैं और क्या हमारी एड्स होती हैं, यानी कौन सा शिक्षण सहायक सामग्री होती है, यानी टीचर को मदद कौन देता है कॉन्सेप्ट समझाने में। तो वो तो बहुत बड़े काम के रहेंगे। देखिए हमें भी दैनिक जीवन में काम आते हैं एज ए टीचर, आपको भी आएंगे जब आप स्कूल जाएंगे, ठीक। तो आज उन सहायक सामग्रियों के बारे में जान लेते हैं, उनकी सहायता से कोशिश करेंगे अपने जो भी अधिगम करता हो, चाहे छोटे बच्चे हों, चाहे आप जैसे बड़े बच्चों के आप लेक्चरार बनो वो हो, उनको समझ में आ जाए, ठीक। टीएलएम कहते हैं उनको, ठीक। चलिए बेटा, अभी तक जो हमारा Teaching Skill है उसकी हमारी आठ क्लासेस हो चुकी हैं, ठीक है। और आठों क्लासेस के पीडीएफ आपको रोजगार विद Ankit ऐप पे मिल जाएंगे। डिटेल में हमने किया है कि शिक्षण, उसका मीनिंग, उसके सूत्र, उसके स्तर, उसके स्टाइल्स।
फिर ब्लूम की टेक्सोनॉमी की है। ब्लूम की टेक्सोनॉमी का संज्ञानात्मक पक्ष जो है वो बड़ा काम का है। DSSSB prt में क्लास नंबर पाँच से हंड्रेड परसेंट सवाल आएगा, ठीक है, संशय है ही नहीं कि इससे सवाल नहीं आएगा, ठीक है। और फिर हमने मनोगत्यात्मक भावात्मक पक्ष किया। कल हमने शिक्षण की विधियां करी थी और आज हम करेंगे शिक्षण के सिद्धांत और टीएलएम। टीएलएम की फुल फॉर्म लिख दीजिए। मैम पीडीएफ्स जो हैं तुषार अपडेटेड है, मतलब कि आज बात हुई है मेरी, थोड़ा सा ऐप में दिक्कत आ रही है, बाकी भेज मैंने सारे दिए। टीएलएम की फुल फॉर्म होती है टीचिंग लर्निंग मटेरियल। मेरे यहाँ से तो सिस्टम सही है, ग्रीन ही दिखा रहा है। हाँ मैम, आपकी क्लास में बफरिंग क्यों होती है इस टाइम? पता नहीं, शायद शाम का समय है, इस तरीके से हो जाता है। चलिए हम ये करते हैं शिक्षण के सिद्धांत। देखिए सिद्धांत बहुत ज़रूरी होते हैं। जब भी हम कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो उसके सिद्धांत होते हैं कुछ मूलभूत। ऐसे ही हमारे शिक्षण के सिद्धांत है। एक एक करके सब जो है सिद्धांत लिखिए और हम उन पे चर्चा करेंगे। देखिए सबसे पहले सिद्धांत है अभिप्रेरणा। अगर आप बच्चों को अभिप्रेरित कर पाएंगे, ठीक है, मोटिवेट कर पाएंगे, तो आप शिक्षण करा पाएंगे। तो बहुत ज़रूरी है कि उनको अभिप्रेरित करना, ठीक। अब ये अभिप्रेरित आप बाह्य मोटिवेशन देके कर सकते हो, वेरी गुड, नाइस ऐसे बोल के कर सकते हो, ठीक है, और या फिर कोई टॉफी देकर। और आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बंदा खुद से होता है, ठीक है, वो बाहर के बोलने से नहीं होता। जिसको पढ़ना है ना, जिसको लगन है, तो वो अपने आप पढ़ेगा, चाहे सुबह उठ के पढ़ेगा, ठीक है, चाहे वो ट्यूबलाइट में पढ़ेगा। जैसे हमारे सभी के जो बड़े लोग हैं वो कहते हैं हम तो ऐसे पढ़ते थे, ऐसे पढ़ते थे, तो वो अपनी बातें बताते हैं ताकि हम उनकी बातों से अभिप्रेरित हों, है ना। तो वो हमें ऐसी कहानियाँ सुनाते रहते हैं, बाकी असली बात तो दादा दादियों को पता होती है कैसे पढ़ते थे, है ना। तो एक्टिविटी, लर्निंग बाय डूइंग, क्रियाशीलता जितनी होती है ना, जितना एक्टिव होता है बच्चा उतना ज़्यादा अधिगम होता है, ठीक।
ये वाली बात, जीवन से जोड़ना, देखिए संदर्भ से जोड़ना, जो हमारा सीटेट का पेपर है वो तो बहुत ज़्यादा इस पे फोकस करता है कि संदर्भ वाले सवाल भेजता है, ठीक है। जीवन से जोड़कर पढ़ाओ, छोटा बच्चा है उसके बाहर के वातावरण से जुड़ो, ये वाली सारी बात, ठीक है। डेफिनेट एम, देखिए हम कुछ भी पढ़ाते हैं तो एक हम लक्ष्य लेके पढ़ाते हैं। मैं ये जो सेशंस लगा रही हूँ ये मैं बस यूं ही नहीं लगा रही कि मेरा मन कर रहा है। देखिए एक लक्ष्य है कि आपको रिक्रूटमेंट एग्जाम की तैयारी हो जाए, ठीक है। तो ऐसे ही जब आप अपने छोटे बच्चों को पढ़ाओगे तो एक एम के साथ पढ़ाओगे कि हाँ ये, ये सब सिलेबस पढ़ाना है, इसके तीनों पक्षों का मुझे ध्यान रखना है, ये वाली बात। व्यक्तिगत विभिन्नताओं को आपको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा शिक्षण में। देखिए जैसे हमारी व्यक्तिगत विभिन्नताएं हैं, प्रिया है और रोहित है। अब रोहित जो है वो चाहता है कि मैडम ना मेरा नाम भी ले, इंटरेक्ट भी करे। अब प्रिया जो है उसको लगता है कि बार बार मैडम नाम लेती है तो डिस्ट्रैक्ट होता है। तो अब कौन फंसा, कौन फंसा बताओ? मैडम फंस गई, ठीक है। अब मैडम जो है ना उसको ध्यान देना पड़ेगा कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं को कैसे ध्यान में रखें और दोनों को खुश रखें, बैलेंस बनाकर चले। तो मैडम क्या करेगी, आ, यानी कि जो टीचर है आप भी फंसोगे, ठीक। तो आप ऐसा करोगे, अगर आप रोहित की बात नहीं मानोगे तो रोहित अगले दिन इंटरेस्ट नहीं लेगा आपकी क्लास में, प्रिया की नहीं मानोगे तो प्रिया कहेगी मैडम तो ना मेरी नहीं सुनती। तो इसका सबसे अच्छा तरीका यह है एक बैलेंस बना के चलना। बच्चों को पढ़ने में इतना रस आने लगे कि उनको उसमें मजा आए, ठीक है। और बीच बीच में जो है नाम ले लेना, मैं वही लगा रही हूँ आज। और देखिए शिक्षण में हमें सिलेक्शन करना पड़ता है, जैसे कि इस पीपीटी के लिए मुझे मटेरियल देखना पड़ता है कि मैं क्या पढ़ाऊँ और कैसे पढ़ाऊँ, और यही आपको भी करना पड़ेगा, प्लानिंग के साथ पढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। नियोजन, लेसन प्लानिंग तो करके ही आनी चाहिए ना, क्लास में मुंह उठा के थोड़ी आ जाते हैं, तैयारी से आते हैं, कॉन्फिडेंस आता है फिर, ठीक है। तो ये सारी बातें, ये शिक्षण के सिद्धांत है। देखो पेपर में सवाल ऐसा आता है कि निम्न में से शिक्षण का सिद्धांत कौन सा नहीं है, तो जब हमें ये पता होंगे कौन सा है तो हम अच्छी तरीके से बता देंगे कि कौन सा नहीं है। देखिए और भी सिद्धांत होते हैं, भागों में बांटना। जैसे मैं क्या करती हूँ या सभी टीचर क्या करते हैं, अपने सिलेबस को पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। पहले ये कराएंगे, फिर ये कराएंगे, ये चीज़ इससे जुड़ी हुई है। तो ऐसे ही सिलेबस को भी हम टर्म्स में डिवाइड करते हैं छोटे बच्चों के साथ और उस तरीके से उनको पढ़ाते हैं। तो वो एक प्रिंसिपल है, है ना। रिवीजन करानी पड़ती है। तो देखिए छोटे बच्चों के आपके यूनिट टेस्ट होते हैं, टर्म एंड टेस्ट होते हैं, साथ के साथ मूल्यांकन करते हैं। और आप सबके साथ हम teaching by Rojgar with Ankit channel पे पुनरावृत्ति के लिए देखिए, कभी संभावना सीरीज, कभी सारथी सीरीज, कभी गागर में सागर भरते रहते हैं, तो वो सारे काम करते हैं ताकि शिक्षण में पुनरावृत्ति होती है तो अधिगम जो है वो स्थायी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो गागर में सागर भरवा भरवा के आपको पक्का करते हैं आपका अधिगम कि पेपर में सवाल आपको फेमिलियर लगे, हाँ ये तो देखा हुआ है, ठीक है, ये इसका आंसर मैम ने उस क्लास में ऐसे बताया था या उन सर ने ऐसे बताया था। और देखिए उपचारात्मक शिक्षण, इससे ये भी पता चलता है जब मैं सवाल कराती हूँ या आप भी कराएंगे कि बच्चा गलती कहाँ कर रहा है। ठीक है, आपके जब कमेंट्स यूं उड़ते हैं ना तो पता चलता है कि अरे सब सही दे रहे हैं या कुछ गलती रह गई, तो फिर अगली क्लास में कुछ नया लेकर आते हैं कि वो जो सवाल नहीं समझ में आया वो क्लियर हो जाए। ठीक है, और देखिए सृजन और मनोरंजन तो शिक्षण में कराना ही पड़ेगा, मनोरंजन नहीं होगा तो बोर हो जाएंगे, है ना। तो मनोरंजक भरे टीचर अच्छे लगते हैं, गाने गा देते हैं, जो छोटे छोटे धीरे धीरे जोक मार देते हैं। और छोटे बच्चों के साथ तो देखिए आप ना बहुत ऐसे गमगीन और जगजीत सिंह की तरह नहीं रह सकते, छोटे बच्चों के साथ तो एक्टिव रहना पड़ेगा, जंप भी करना पड़ेगा, पूरी पीटी करानी पड़ेगी, वो सारी बातें, क्योंकि बच्चों के अंदर, छोटे बच्चों में एनर्जी बहुत है, आपको उनको फिजिकली भी स्ट्रॉन्ग करना है और उनकी एनर्जी को चैनलाइज करना है। ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में तो आप बस इमोजी ही बना पाएंगे, बाकी जब स्कूल में जाओ तो करना है ना। और लोकतांत्रिक, देखिए लोकतांत्रिक सबसे बढ़िया है ना, तानाशाही अच्छी है और ना बच्चे को लेजेस फेयर अच्छा है, अपने आप छोड़ दो खुद सीखेगा भाई। ठीक है, दोनों ही अच्छे नहीं है, लोकतंत्र सबसे अच्छा है, अपनी भी सुनाओ दूसरे की भी सुनो। ठीक है, तो बच्चे की भी सुनो। ठीक है, तो बच्चा जो है वो एक मिनिएचर एडल्ट नहीं है, फ्लिपकार्ट वाला छोटा बच्चा जिसमें ना लड़कियों को साड़ी पहना देंगे छोटी छोटी बच्चियों को और जूड़े बना देंगे और छोटे लड़कों को ऐसे मूछ बना के बड़ा आदमी दिखा देंगे, वो बिल्कुल गलत है। आज की पेडागॉजी में वो जो ऐड है ना वो बिल्कुल सरासर गलत है, क्योंकि लिखिए इस बात को कि child is not miniature adult, यानी बच्चा जो है वो छोटा वयस्क नहीं है, बच्चे की अपनी इंडिविजुअलिटी है, बच्चे का अपना संज्ञानात्मक स्तर है। आप उसे कैसे कह सकते हो कि वो बड़े का छोटा रूप है, वो बड़ों जैसा बिहेव करे? अरे नहीं करेगा वो। पियाजे की स्टेजेस पढ़ी ही क्यों फिर? उससे जोड़कर देखिए ना, पियाजे की स्टेज कहती है बच्चा आ, क्या करेगा, कंजर्वेशन नहीं कर पाएगा अगर वो प्री ऑपरेशनल में होगा, बच्चा जो है रिवर्सिबिलिटी नहीं कर पाएगा। तो वही वाली बातें हैं ना। और आप चाहते हो कि बच्चा जो है बड़ों जैसा बिहेव करे। तो इस सोच के जितने भी सवाल पेपर में आएंगे ना, तो उन्हें काटना। Child is not miniature adult, व्यवहारवादी मानते थे ऐसा। कौन मानता था ऐसा कि बच्चा खाली स्लेट है, ठीक है, और आप उसको जैसा चाहो मिनिएचर एडल्ट की तरह बना सकते हो। तो ये कौन कहता था? आंसर लिखिए। ये कहते थे हमारे व्यवहारवादी। और आज की डेट में व्यवहारवादी पेडागॉजी हो गई है आउट, क्योंकि आज की डेट में जो है जमाना है पियाजे का, वाइगोत्स्की का, और ये सब जो थे ये आपके थे कंस्ट्रक्टिविस्ट, रचनावादी, ठीक है। तो इस तरीके की सोच से हमें सवाल लगाने हैं, क्योंकि ये सोच सही होगी तो हमारे प्रैक्टिकल वाले सवाल सही होंगे। बच्चा <coughs> खाली स्लेट है, ये जॉन लॉक ने कहा था। वॉटसन ने कहा था कि मुझे एक दर्जन बच्चा दे दो, मैं जो चाहूँ उसे बना सकता हूँ, ठीक। और देखिए आप ट्रेनिंग ऑफ सेंसेस, आप जितनी ज़्यादा बच्चे की सेंसेस यूज़ करेंगे बच्चे को ज़्यादा याद रहता है, ठीक है। इस पे एक कहावत है, बहुत फेमस है, किसी को याद है तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। एक चीनी कहावत है अपने पड़ोसी देश की और है बड़ी मज़ेदार। वो ये है, आई हियर I forget, मैंने सुना मैं भूल गई, है ना। आई सी I remember, मैंने देखा मुझे याद रहा। I do I understand, मैंने किया तो मुझे समझ आया। तो देखिए कि सिर्फ आप क्लास को सुनेंगे तो भूलने के चांसेस हो सकते हैं, सिर्फ देखोगे तो हल्का हल्का याद रहेगा, और जब खुद नोट्स बनाओगे, अपने हाथों के मनोगत्यात्मक कौशल का प्रयोग करोगे, क्लास के पीडीएफ का प्रिंट ना निकाल के अपने हाथों से लिखोगे, तो आप चीज़ों को समझोगे, क्योंकि आपने उसके साथ समय व्यतीत किया है। तो ये वाली बातें, ठीक है। तो ये बड़ी अच्छी आ, आ, मतलब पंक्तियां हैं जो कि आज की पेडागॉजी में फिट भी बैठती है। मैं तो इसको बहुत तहे दिल से मानती हूँ। तो ये वाली बातें, ठीक।
अब ये ना शब्द हैं कुछ, ये एक तरीके के सिनोनिमस हैं, यानी एक के बाद एक है, ठीक है। ऑडियो विजुअल एड्स यानी श्रव्य दृश्य सामग्री, ये एक दूसरे के मतलब पर्यायवाची हैं, वो शब्द हैं, है ना। तो इन कुछ भी आए ना, बात वही है अपना टीएलएम। ऑडियो विजुअल एड कह लो या श्रव्य दृश्य सामग्री कह लो, श्रव्य यानी सुनने वाला, ठीक है, दृश्य यानी देखने वाला, audio visual aid. Instructional facilities कह लो, ये तो बिल्कुल क्रूर सिंह की आंखें बन गई वैसे, है ना। तो किस किस को क्रूर सिंह याद है, चंद्रकांता वाले, वो लग रहे हैं। अनुदेशात्मक प्रबंधन या फिर टीएलएम, शिक्षण सहायक सामग्री, सब एक ही बात है, समझ गए। हाँ, अब हम क्लासिफिकेशन करेंगे क्योंकि एक दो नंबर यहाँ से बनता है, ठीक है, क्योंकि बहुत बेसिक सवाल यहाँ से आता है। ऑडियो विजुअल एड का क्लासिफिकेशन, क्योंकि देखिए रीट का एक पेपर होता है, उसमें तो ना ये पक्का सवाल पूछते हैं कि प्रक्षेपी सामग्री कौन सी है, अप्रक्षेपी कौन सी है। और जितने भी मैंने previous year paper DSSSB के देखे, उन्होंने भी बहुत ज़्यादा पूछा है इसके बारे में। हम्म शुभम, हाँ तीस पक्का हो जाएगा। हम्म अब हमारी बात है सेंस ऑर्गन्स यानी ज्ञानेंद्रियां। तो जल्दी से बताइए हमारी ज्ञानेंद्रियां कौन सी कौन सी है, यानी किन किन इंद्रियों से हम ज्ञान लेते हैं। आ, अब जो सही देगा पहले, अब उसका नाम लूंगी, ठीक। रटोगे तो भूलोगे, समझोगे तो याद रहेगा। हाँ, पांचों के नाम एक साथ लेने हैं, ठीक है। मैं भी लिखती हूँ, आप भी लिखिए। आईज, ईयर, कान, ठीक है, और क्या है, टच, टैक्टाइल जिसे कहते हैं, छूना, नोज, हाँ और क्या है भाई, eyes, nose, skin, ear, touch, skin, हाँ स्किन भी टैक्टाइल आ जाता है, पांच होती हैं। टंग, हाँ टंग, टंग आई क्या अपनी, स्किन टच में आ जाता है यहाँ पे, हाँ टंग, जीभ। अब ये जीभ से तो पता नहीं, देखिए <laughs> सारे फसाद की जड़ जो मानवीय जितने भी लड़ाई झगड़े होते हैं उसकी तो सबसे बड़ी जड़ ये जीभ ही है। देशों के बीच में देख लो, घरों के बीच में देख लो, तो ये तो <laughs> चलिए ये मुद्दा अलग है, अलग बात करते हैं।
ठीक है, अब हम करते हैं, ये हमारे पांच सेंस ऑर्गन हैं, ठीक है। तो इनकी बातें हमने कर ली और आप जीभ भी दिखा रहे हो मुझे इमोजी में, कोई बात नहीं। <laughs> ठीक है, तो ऑडियो होता है यानी सुनने वाला, जैसे श्रव्य सामग्री, जैसे रेडियो। दूसरा है आपका विजुअल यानी देखने वाला, जिसमें आ गया आपके चार्ट्स, ग्राफ्स, ये सब, ठीक है। तीसरा आता है ऑडियो विजुअल एड्स, यानी कि दोनों का मिश्रित भाग, ठीक। तो टीवी, सिनेमा, ये सारी बातें, ठीक। कई बार ये पांच सेंस ऑर्गन्स के नाम आ जाते हैं तो जीके का सवाल भी हमारा हो गया। तो ये तो बहुत आसान है। और देखिए तकनीक के आधार पे अगर हम देखें तो एक होता है हार्डवेयर और एक होता है सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर यानी हार्ड, डब्बा, टेक्नोलॉजी, इसको इस तरीके से मान के चलिए। जैसे कि हार्डवेयर में आता है आपका रेडियो, पेपर में यहाँ से सवाल आएगा, ये तो बहुत आसान है, एवी वाला अगर देते हैं तो मुफ्त का ही नंबर है। तो हार्डवेयर में आता है आपका रेडियो, टेलीविजन, रिकॉर्ड प्लेयर, ठीक है। सॉफ्टवेयर में आता है आपका चित्र, ग्राफ, चार्ट, पुस्तक, जिसमें बिजली बिजली की कोई जरूरत नहीं पड़ती। हार्डवेयर आपका सामान है। हम कहते हैं ना ये दुकान हार्डवेयर की है भाई, किस चीज़ की दुकान खोली है तुमने? हार्डवेयर की खोली है, कंप्यूटर मैकेनिक वगैरह ये सारी चीज़ें ठीक करता हूँ, मोबाइल ठीक करता हूँ, तो वो सब हार्डवेयर है, ठीक है। टच तो देखो भाई हम इसे भी कर सकते हैं, चित्र को टच कर सकते हैं, ग्राफ को टच कर सकते हैं, वो नहीं है इसका क्लासिफिकेशन का क्राइटेरिया। हार्डवेयर मशीनें हैं, ठीक है। एक होती है, एक और क्लासिफाई करने का तरीका है प्रोजेक्शन यानी प्रक्षेपण सामग्री। इसमें होती है हमारी प्रोजेक्टेड एड्स और non projected aids. Projected aids वो होती हैं जिनके लिए हम एक प्रोजेक्टर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। जैसे आपका हो गया, पुराने ज़माने में वो ऐसे वो बड़े बड़े स्क्रीन लगा के उन पे हम क्या करते थे, फिल्में और स्लाइड देखते थे ना, तो वो वाली बातें, ठीक। तो वो आपकी प्रोजेक्टेड एड्स होती हैं। नॉन प्रोजेक्टेड एड्स होती हैं आपकी अप्रक्षेपित सामग्री, जिसके लिए आपको प्रोजेक्टर की जरूरत नहीं होती, ठीक। जैसे एग्जीबिशन, फील्ड ट्रिप्स, ये वाली बातें। अब हम ये क्लासिफिकेशन करने का तरीका है। हाँ, जो पर्दे पे दिखाते हैं भाई, बड़ी बड़ी स्क्रीनों पे दिखाते हैं, जो आप घरों में या सिनेमा हॉल में देखकर आते हो, वो सब प्रोजेक्टेड एड्स है, ठीक है। और नॉन प्रोजेक्टेड एड्स है जैसे कि जिसमें आपका प्रोजेक्टर का प्रयोग नहीं होता।
ये देखिए एक और तरीका है करने का। आप कहोगे कि मैडम आपने इंग्लिश में लिख दिया, तो देखिए कुछ खास शब्द ही नहीं थे कि इनको मैं हिंदी में लिखती, ये बहुत ही आ, मामूली से शब्द हैं। और अगर आप DSSSB और SUPERTET की तैयारी कर रहे हो और आप अंग्रेजी से कन्नी काटना चाहते हो, बचना चाहते हो, तो बेटा माफ़ कीजिएगा, स्पष्ट बोलती हूँ कि इंग्लिश तो करनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि वो कंपलसरी है। तो छोटे छोटे अंग्रेजी के शब्दों से ना घबराया करें। प्रोजेक्टेड एड्स में आ गए आपका, जैसे फिल्म, स्लाइड, OHP। OHP की फुल फॉर्म लिखिए क्या होती है। एक होता है एपीडियास्कोप, ये एक बड़ा सा डब्बा होता था पहले, उसके अंदर या तो हम स्लाइड लगा देते थे या फिर कोई कागज का पन्ना लगा देते थे और उसको बड़ा करके दिखाते थे, वो था एपीडियास्कोप, ठीक है। वीडियो प्रोजेक्टर और फिल्म स्ट्रिप, देखो यहाँ से सवाल आता है, ध्यान देना। हाँ, ओवरहेड प्रोजेक्टर सबने सही लिखा। फिल्म स्ट्रिप जो होती है ना, वो उनकी यहाँ मेजरमेंट दे रखी है मैंने, यानी उनकी 16 mm और 32 mm। ध्यान से देखिएगा, ये इन दो फॉर्मेट में ही आती है, तो कई बार पुराना घिसा पिटा सवाल आया तो यहाँ से आ सकता है। तो लिखिए सभी 16 mm और 32 mm, OHP overhead projector, ठीक है, वो सारी बातें। अब ग्राफिक एड्स क्या होती है? ये होती है आपकी श्रव्य सामग्री, दृश्य सामग्री देखने वाली, जिसमें चार्ट आ गए, फ्लैश कार्ड आ गए, पोस्टर आ गए, चित्र आ गए, फोटोग्राफ आ गए, ग्राफ आ गए, मैप, डायग्राम, ये सारी बातें, ठीक। फिर आ गए भैया आपके डिस्प्ले बोर्ड। इस पे एक सवाल आया था अभी, फ्लैनल बोर्ड क्या होता है। अब ये फ्लैनल बोर्ड पता है क्या होता है? एक कपड़ा सा होता है, उसको गत्ते का चिपका देते हैं और उसके बाद उस पर फ्लैश कार्ड चिपकाते रहते हैं, लैंग्वेज में यूज़ होता है वो। हमने जब टीपी करी होगी तो उम्मीद करती हूँ सबने यूज़ किया होगा, ठीक। मैग्नेटिक बोर्ड होता है, यानी उसमें चुंबक वाली चीज़ें चिपक जाती हैं, सारे ही बोर्ड हैं, ठीक है। और मैं जिस बोर्ड पे पढ़ा रही हूँ वो बता दो वो कौन सा बोर्ड है, कौन सा बोर्ड है ये जिस पे आपका Teaching by Rojgar with Ankit पे पढ़ाया जा रहा है। हम्म, ओवर हेड प्रोजेक्टर है, ओवर हैंड नहीं है। हाथ के ऊपर थोड़ी प्रोजेक्टर रखा हुआ है, यहाँ रखा हुआ है प्रोजेक्टर, या ओवर हेड लगा हुआ है, सर के ऊपर लगा हुआ है। ध्यान दीजिए बेटा, है ना। तो ये इंटरेक्टिव बोर्ड है जिसे हम डिजिटल बोर्ड, स्मार्ट बोर्ड, ये सब हम कहते हैं। फिर आगे आपके तीन आयामी चीजें, जिसमें आपके मॉडल, प्रतिरूप, जितने भी हमने मैथ्स की पेडागॉजी में एक पूरी क्लास करी थी उसमें हमारे अलग अलग मॉडल्स थे, वो सारे आ जाएंगे, है ना।
पपेट्स आ गए जो कि आप लैंग्वेज में यूज़ कर सकते हो, चीज़ें आ गई, स्पेसिमेन आ गए, मतलब बायो की लैब में जितने आपके स्पेसिमेन वो कबूतर वगैरह ऐसे फॉर्मलिन में डाल रखे होते हैं ना, वो नॉन प्रोजेक्टेड एड है, ठीक है। किसमें डालते हैं उन्हें? बचाने के लिए कि उनमें फंगस ना लगे, वो सड़े ना। हम बड़े एक्साइटेड होते थे कि ये वाइट उसमें कबूतर रखा हुआ है, हो ऐसे कैसे, तो वो वाली बात है। पपेट मतलब कठपुतली, ठीक है। कठपुतलियों का प्रयोग हम छोटे बच्चों के साथ कहानी सुनाते हुए खूब करते हैं। और ऑडियो यानी सुनने वाला, तो भाई रेडियो पीछे से तो बहुत चल रहा था, आजकल जब से स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा और सस्ता नेट हुआ है तो रेडियो का जो है वो ज़माना थोड़ा कम हो रहा है। रिकॉर्डिंग्स, डिजिटल ऑडियो टेप्स, और आज एक महान बंदे अभी बप्पी लहरी भी शायद उनकी डेथ हो गई, लता मंगेशकर की पहले हुई, तो संगीत जगत को क्षति पहुंच रही है आजकल। टीवी, टेलीफोन एंड मोबाइल। और गतिविधि क्या होती है? देखो घूमने ले जाओगे बच्चों को वो गतिविधि है, प्रयोग कराओगे वो गतिविधि है, नौटंकी कराओगे, नाटक कराओगे वो एक गतिविधि है। टीचिंग मशीन, अच्छा ये टीचिंग मशीन किसने दी थी? सवाल है आप सबके लिए, सवाल आता ही है। हाँ, फॉर्मेल्डिहाइड होता है रोहित, वो फॉर्मलिन होता है, हाँ, जिसमें हम स्पेसिमेंट्स को रखते हैं। हम्म, टीचिंग मशीन किसने दी थी? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ईटी की किताब जो है हमारी, जो हमने बीएड बीटीसी में पढ़ी होगी, उसमें हमने ज़रूर पढ़ा है। किसने दी थी टीचिंग मशीन? तो गूगल ना कीजिए, आता है तो ईमानदारी से जवाब दीजिए, नहीं आता तो भी बता दीजिए, क्योंकि यहाँ पे बात कर लेंगे, नकल से क्या होना है, खुद को आना चाहिए, है ना। चलो बच्चों, वो दी थी प्रेसे ने, ध्यान रखिएगा, प्रेसे, प्रेसे बंदे थे जिन्होंने टीचिंग मशीन दी, एक मशीन सी दी टाइपराइटर जैसी, जिसमें अगर आप सही करते थे एमसीक्यू जो है ना, अगर सही होता था तो ठीक है, तो उस जैसी थी वो मशीन। फिर स्किनर साहब जो थे उससे बड़ी प्रेरित हुए, तो उन्होंने फिर प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन वगैरह पे काम किया, उन्होंने उसके आइडिया को अपने में यूज़ करके बहुत नाम कमाया। तो टीचिंग मशीन प्रेसे ने दी थी, याद रखिएगा। टीचिंग मशीन, पढ़ाने की मशीन, लड़कियां बालों में प्रेसिंग करती हैं, तो ऐसा मतलब कुछ भी आप बना सकते हो, ठीक। तो प्रेसे है इसका जवाब। प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन फिर आ गए। अब यहाँ पे अगर लीनियर प्रोग्रामिंग है, रेखीय है, तो वो स्किनर हो गए, और अगर ब्रांच्ड है तो वो हमारे क्राउडर हो गए, ठीक। अब ये कुछ श्रव्य सामग्री है, तो चलो रेडियो में <laughs> ये हमारा रेडियो है, ये कैसेट पहले भरवाते थे, है ना, मतलब पहले <laughs> एक एक गाने भरने के पूरे मतलब पाँच पाँच रुपए लेते थे। आज के ज़माने में तो ये कैसेट कहाँ यूज़ होती हैं, ठीक है, मगर आ भी सकता है पेपर में, है ना।
आ, ये आपका वो हॉरर मूवीज में <laughs> इसमें से गाने बजते हैं, वो एक प्लेट सी होती है लगा के। और ये शायद कैसेट रिकॉर्डर है, ये रेडियो है और ये सीडीज़ हैं। सीडी का ज़माना भी लद गया, अब तो पेन ड्राइव वगैरह में आ, अगर जो डाटा है उसे यूज़ किया जाता है। हम्म यूपी के महान स्कूल में आज भी होता है रेडियो। सही है, रेडियो <laughs> आप भी कुछ वर्षों बाद जब आप और 20 साल बाद बच्चों को ऐसे दिखा सकते हैं, बेटा ये एक ऐसा टीचिंग एड होता था, तो उस तरीके से ये हो जाएगा, देखिएगा। दृश्य सामग्री देखने वाली तो पुस्तक है, चार्ट है, मानचित्र है, पोस्टर है, ठीक है, और आपका बुलेटिन बोर्ड है। संग्रहालय जो है उसमें जाकर अगर आप बस देख रहे हो उसको तो वो भी दृश्य सामग्री है, तो वो वाली बात। हम्म और ऑडियो और विजुअल यानी दृश्य श्रव्य सामग्री यानी मिलकर करना, ठीक है, तो वो क्या है, टेलीविजन, कंप्यूटर, फिल्में, एनिमेटेड पिक्चर्स, डीवीडी, और ये आपका टीवी है पुराने वाला जो डब्बा है, ठीक है। हाँ, तेरह फरवरी रेडियो डे लिख रहे हैं, चेक करके हम ज़्यादा देख लेंगे। हम्म पीडीएफ आपको रोजगार विद Ankit ऐप पे मिल जाएगा। अब श्रव्य दृश्य सामग्री की ज़रूरत क्यों है? ज़रूरत देखिए इसलिए है कि बच्चों का वैज्ञानिक दृष्टिकोण इससे डेवलप करवाए हम, ठीक है, हमें मदद हो जाए, बच्चे को कॉन्सेप्ट जल्दी समझ में आ जाए, बच्चा जो है वो एक्टिव बना रहे, ठीक है, और अधिगम अच्छा हो, रुचिकर हो, बच्चे बोर ना हो, ठीक है, तो ये सारे काम होते हैं। पाठ्यचर्या की नीड है, उससे समझाना तो ज़्यादा बेहतर है। अगर अगर आपको मान लीजिए कि आपको मैप है वो करवाना है, अब आप बोल बोल के कराओ, इससे अच्छा बच्चों को से भारत का नक्शा मंगवा लो और वहाँ पे लोकेट करके करवाओ तो वो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है, तो ये कर सकते हैं। ध्यान खींचता है भैया टीचिंग एड, अगर कोई मैडम नई टीचिंग एड आती है तो बच्चों का सारा ध्यान उसमें ही होता है, है ना, तो बड़ा ध्यान कैचर है, अटेंशन कैचर है, ठीक है। सार्थक अधिगम होता है, लंबे समय तक नॉलेज याद रहती है, है ना। शिक्षक की एक्स्ट्रा वर्बलिज्म, ये शब्द लिखिए सभी, बहुत अच्छा शब्द है वर्बलिज्म। वर्बलिज्म है यानी कि बहुत बक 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 करना, ठीक है। तो अब टीचर बहुत बक बक कम करेगा अगर कोई टीचिंग एड लेकर आ गया और बच्चों को उससे समझा दिया, तो टीचर की बक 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 थोड़ी कम हो सकती है इससे, है ना। तो टीचिंग एड ले जाइएगा अगर किसी को कम बोलना पसंद है तो, तो मतलब ज़्यादा बोलना है तो वो कम बोलने के लिए इसको यूज़ कर सकता है। वर्बलिज्म कहलाता है, यानी वर्बल होना, ज़्यादा बोलना। हम्म संप्रत्यय क्लियर करने के लिए इसका यूज करते हैं। ये एक अच्छा सब्स्टिट्यूट होता है, आसान तरीका है अधिगम कराने का। इससे लर्निंग फन होती है, मज़ा आता है, है ना। आ, अच्छा एक एक्सपीरियंस ज़रूर बताइए आज तक कि आपको अपनी कौन सी टीचिंग एड याद है, ठीक है। ऐसी टीचिंग एड जो आज भी आपको याद आती है ना कि हाँ मेरी मैडम ने ऐसे पढ़ाया था या सर ने ऐसे पढ़ाया था, या मैंने जब टीचिंग प्रैक्टिस करी तो मैंने जब ये यूज़ किया तो बच्चों को बड़ा मज़ा आया। देखिए ऐसे सवाल है ना जो अभी मैंने पूछा, ये आपके केवीएस के इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो हम सिर्फ आसपास की जितनी बातें हैं उनको केटर करके चलेंगे, ठीक है। मतलब कि वो पूछ लेंगे कि जी बताओ आपने कोई ऐसी कोई सहायक सामग्री बनाई है जो आपको सबसे पसंदीदा हो, कब यूज़ करी, किसके साथ यूज़ करी, या आपकी किसी टीचर की थी, ठीक है। तो ये वाली बात। साइज है 16 एम एम और 32 एम एम का, उसका साइज है इतना स्लाइड का, ठीक है। तो ये Teaching Aids जो हैं वो मदद करते हैं। कोई पवन चक्री का उदाहरण मत देना, वो बहुत पुराना रद्दी <laughs> उदाहरण है कि हम विंड मिल ले गए बच्चों को विंड मिल सिखाने के लिए। तो ट्वेल्थ में बायो लैब में फ्रॉग का पोस्टमार्टम किया था, तो वो टीचिंग एड नहीं, आपने तो डाइसेक्शन किया था जो आज की डेट में बैन है। अधिगम के मनोवैज्ञानिक पक्ष पर आधारित होती है क्योंकि बच्चा इसमें एक्टिव रहता है, बच्चा सो नहीं रहा है, ठीक है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं को केटर करती है, ये हमने कर लिया था। और मोनोटोनी, बोरियत को दूर करती है। हम्म अब हमें टीचिंग एड यूज करनी है तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। हाँ, वोल्केनो का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, चाहो तो आप ये दे सकते हो। हम्म देखिए ऑडियो विजुअल एड करते हुए हमें चयन करना पड़ेगा, ठीक है। और उस चयन को करने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि जो आप कंटेंट पढ़ा रहे हो उससे वो रिलेटेड हो, टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करे, बच्चों के संज्ञानात्मक स्तर की हो, ऐसी ना हो बच्चों के ऊपर से जा रही है, सटीक हो। और देखिए टॉपिक से रिलेटेड ना हो, यूं नहीं कि बस चमकी धमकी सी है और कुछ उससे कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं हो रहा। जैसे कि क्या होता था कि हम बी एल एड में क्या करते थे, वाइट शीट्स पे प्रोजेक्ट लिखते थे, मतलब असाइनमेंट्स देते थे। तो मेरी एक फ्रेंड लाई इतने मोटे मोटे महंगे कॉटरेट शीट के पेजेस और उस पे असाइनमेंट बना बना के उसने दिए। तो हमारी टीचर थी बड़ी <laughs> मतलब रचनावादी किस्म की, तो उन्होंने उसके कहा कि बेटा इतने पैसे खर्च करके लिखने की ज़रूरत नहीं है, जो लिखा हुआ है मैं उस पे नंबर दूंगी, मोटे सुंदर कॉटरेट शीट पे नहीं दूंगी। तो कुछ ऐसी बातें हो जाती हैं, है ना। तो हमें सिर्फ सजावट की सामान बनाकर नहीं रखना है टीएलएम को, उससे अधिगम हो ये काम करना है, ठीक।
भाषा फैमिलियर हो और बोधगम्य हो, बहुत लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी बातें नहीं करनी बच्चों के साथ, उनके स्तर की करनी है, ठीक है। अगर मिट्ठू मिट्ठू हाथी बन के आप लेकर आए हैं ऐसे, तो मिट्ठू हाथी आप कहोगे मिट्ठू तो हम तोते को कहते थे, तो इस तरीके से मतलब जो भी है आप पपेट्स का यूज़ करो तो बच्चे के स्तर को यूज़ करो। अगर वो मिट्ठू तोते को कहता आ रहा है, अब आप उसको हाथी को कहोगे तो वो परेशान होगा। तो मतलब बच्चों की जो संदर्भ है ना जो उन्होंने बनाया है उसका ज़्यादा यूज़ करो, अपनी मत चलाओ। उपलब्ध हो ज़रूरत पड़ने पर, ऐसा नहीं है कि आपने अलमारियों में अच्छी सी टीचिंग एड बनाई क्योंकि इंस्पेक्शन की टीम आने वाली थी, फिर आपने क्या किया कि मेरी जो टीचिंग एड है कहीं ख़राब ना हो जाए, अगले साल काम आनी चाहिए, आपने उसको बंद बांध करके ऊपर अलमारी में रख दिया, है ना। और जब आप कॉन्सेप्ट पढ़ा रहे हो तो आप सोचते हो अरे यार कौन उतारेगा उसे, ऐसे ही पढ़ा देती हूँ। तो ये आलस ना कीजिएगा। आजकल तो स्कूलों में एक एक कमरे में अलमारी दे रहे हैं, दिल्ली के स्कूलों में तो, और किताब भी बहुत दे रहे हैं बच्चों को। रीड रीडिंग कैंपेन के तहत रोज़ किताबें दी जाती हैं कि वो खूब पढ़ें। बाल साहित्य है, इतना बड़ा अच्छा रिसोर्स है लैंग्वेज का, एक बहुत अच्छी टीचिंग लर्निंग एड है, ठीक। अभिप्रेरित करने वाली हो, अधिगम से इंटीग्रेटेड हो, आलतू फालतू टीचिंग एड बनाने की जरूरत नहीं है, रेलिवेंट कॉन्सेप्ट को बढ़ाए वो वाली बात, ठीक। और देखिए तैयारी के साथ आओ, लोकल मटेरियल को यूज करो जितना हो सके। यहाँ से सवाल आएगा कि आपकी शिक्षण सहायक सामग्री बहुत खर्चीली नहीं होनी चाहिए, लचीली होनी चाहिए, लोकल मटेरियल पे आधारित होनी चाहिए, ठीक। और आप उसे संभाल पाओ, है ना। पता चले बहुत टीचिंग लर्निंग मटेरियल इतना बड़ा बड़ा बनाकर लेकर आते हैं, जैसे कई जब टीपी करते हैं ना तो ज़्यादा नंबर मिल जाए तो बहुत आ, क्या करता है, क्या करते हैं, आ, लेकर आते हैं बड़े बड़े चार्ट, और वो और खुद गिर रही होती है साड़ी में मैडम, फ्यूचर मैडम। तो ऐसा नहीं, हैंडल कर सको उसको, समझा पाओ, खुद उसको प्रीवियसली टेस्ट करो। यूं नहीं कि ले गए उसको और वहां जाके क्या हुआ <laughs> वो फ्लॉप हो गई। तो अब फ्लॉप हो गई तो क्या करोगे, टीएलएम टाई टाई फिस। तो तैयारी से जाओ। प्रस्तुतिकरण, टीचर को खुद फैमिलराइज होना चाहिए, उससे सक्रिय रहना चाहिए और मूल्यांकन करना चाहिए। और देखिए जब काम बन जाए, जब आप पढ़ा दो, ठीक है, उसके बाद उस टीचिंग लर्निंग मटेरियल को समेट के कहीं साइड में रखो। क्यों? वरना बच्चों का सारा ध्यान उसी पे चलता रहेगा और आप जो कॉन्सेप्ट पढ़ाने के लिए आए थे वो नहीं पढ़ेंगे। काम हो गया तो समेट दो और फिर पढ़ाओ, ठीक है। हम्म हाँ, ये टीएलएम टूटते हैं गिरने से बहुत ज़्यादा कई बार, तो टीएलएम जो है वो इस तरीके का बनाइए कि बहुत खर्चीला ना हो, तो गिरे ना, तो ऐसा है कि नुकसान भी ना हो, है ना। और सूट गिर तो देखिए पुरुष भी सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने महिलाओं पे कमेंट किया। तो बात यह है कि जब हमारे हैंडल ही नहीं कर सकते, हम कोई ऐसा इतना हाई फाई टीएलएम बनाए और हैंडल नहीं कर पाते हो तो वो गलत है, है ना, उसे फ़ायदा क्या है। एमपीटेट में आएगा ये सब। देखिए ये है एक बहुत इंपॉर्टेंट एजरडेल का cone of experience, father of audio visual aids. TLM के लिए पर टीचर को पाँच सौ रुपये पर ईयर गवर्नमेंट देते हैं, हाँ, और उसका आपको सामान ही लाना होता है, पचास रुपये देकर फर्जी बिल नहीं लाना होता, ठीक, तो वो मत कीजिएगा, सामान ले आइएगा जब लगो। तो father of audio visual aids कौन है? श्रव्य दृश्य सामग्री के पापा जी, ठीक जी, वो हैं आपके एजरडेल, ठीक, हाँ एजरडेल हैं ये। और इन्होंने एक दिया था शंकु अनुभवों का। देखिए इस पे सवाल बहुत ज़्यादा आता है, कई बार तो पता है सवाल ये आता है कि इन्होंने एक्सपीरियंसेस का, अनुभवों का शंकु दिया था, या अनुभवों का त्रिभुज दिया था, अनुभवों का आयत दिया था, तो हमें याद दे रखना है शंकु दिया था, ठीक। हाँ, तो इसमें देखिए सबसे नीचे होती है आपकी डायरेक्ट पर्पसफुल एक्सपीरियंस, यानी प्रत्यक्ष उद्देश्यपूर्ण वास्तविक अनुभव। अब ये क्या वास्तविक अनुभव होते हैं? वास्तविक अनुभव ये होता है कि आपने सीधा एक्सपीरियंस दिया, किसी चीज को खुद से देखा करा। उसके बाद होते हैं आपके कॉन्ट्राइव्ड एक्सपीरियंसेस। इसके अंदर ये होता है कि आप सीधा तो जा नहीं सकते, तो आपने उन चीज़ों का प्रयोग किया, जैसे कि आपने डायोरामा, जैसे वोल्केनो का आपने चित्र बना दिया, मॉडल बना दिया, वो सारी बातें। उसके बाद आता है नौटंकी, ड्रामेटिक पार्टिसिपेशन, यानी पात्र अभिनय। इसमें भी बच्चा बहुत एक्टिव होता है, रियल एक्सपीरियंसेस लेता है। फिर होता है प्रदर्शन, अब टीचर एक्टिव हो रही है धीरे धीरे। देखो यहाँ सबसे नीचे जो था ना, वहाँ बच्चा एक्टिव था, और जैसे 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 हम ऊपर जाते जाएंगे ना, टीचर या फिर सामग्री वो ऊपर उठने लगेगी, बच्चा पैसिव होने लगेगा। और हम देखिए सबसे नीचे सवाल है अब आपके पास, ध्यान दीजिएगा बेटा, कि हमारा जो ये निचला स्तर है, ठीक है, ये हमारा मूर्त है या अमूर्त है। यहाँ से सवाल मैंने देखा है इसलिए पूछ रही हूँ। जो हमारा सबसे निचला स्तर है वो मूर्त है या अमूर्त है, कॉन्क्रीट है या फिर एब्स्ट्रैक्ट है।
हम्म हम्म हाँ, तुषार, समृद्धि, नमिषा, आकांक्षा, हरदेश, हाँ सब जिन बच्चों ने कॉन्क्रीट दिया है बहुत सही, बहुत सही सोच रहे हो और सही सीख रहे हो। देखो बच्चों, ये मूर्त चीज़ है ना, ये मूर्त अनुभव आपको मिल रहा है चीज़ों के साथ, डायरेक्ट एक्सपीरियंस। मान लीजिए डायरेक्ट एक्सपीरियंस है कि आप चिड़ियाघर में गए, ठीक है, तो आपने डायरेक्ट अनुभव किया तो मूर्त चीज़ों के साथ देखा ना, ऐसा थोड़ी आपने अमूर्त पिक्चर्स के साथ देखा, तो वो वाली बात। तो हम मूर्त से अमूर्त की तरफ जाते हैं यहाँ पे धीरे धीरे करके, ठीक है, तो ये हमें याद रखना पड़ेगा। फिर आते हैं आपके फील्ड ट्रिप्स, फिर आपके आते हैं प्रदर्शित वस्तु। देखिए इनको ना, इस सीक्वेंस को आपको याद ही करना पड़ेगा। बस ये देखिएगा नीचे जो है ना, यहाँ बच्चा ज़्यादा एक्टिव है और धीरे धीरे जो है ना टीचर और सामग्री उसकी प्रभुत्वता बढ़ती जाती है। फिर आपके आगे गतिशील चित्र देखना, ठीक है, गतिशील में फिर भी कुछ एक्टिविटी हो रही है। फिर कहते हैं भाड़ में जाए टीवी, अब हम बस स्लाइड दिखा देंगे और रिकॉर्डिंग दिखा देंगे, तो गतिशीलता शीलता है ना वो भी दूर चली गई। फिर सिर्फ हम विजुअल सिंबल दिखाएंगे और सबसे ऊपर आता है आपका शब्द पढ़ना। तो नीचे वाला और ऊपर वाला ये हमें देखना पड़ेगा। सबसे नीचे डायरेक्ट अनुभव है, सबसे ऊपर है शब्द पढ़ना। देखिए शब्द पढ़ना कितना अमूर्त है। अगर मैं यहाँ लिखूं मैंगो, ठीक है, ये सबसे ज्यादा अमूर्त अनुभव है जिसे आप पढ़ोगे, ठीक है। और सबसे अच्छा डायरेक्ट पर्पसफुल क्या होगा कि मैं आम ही दे दूं आपको, आप खाओगे भी मजे से और वो सबसे मूर्त चीज है। और ये मैंगो लिखा हुआ ये सबसे अमूर्त चीज है, क्योंकि देखिए ये यहाँ सबसे ऊपर आएगा वर्बल सिंबल, यानी लिखित हुआ सिंबल। और विजुअल सिंबल क्या होगा, अगर यहाँ पे मैं आम का चित्र बना दूं, ठीक है, तो आ गया समझ में? हाँ, आम खाएंगे इस साल, बढ़िया। <laughs> तो ये वाली बात है, हमें इसके सीक्वेंस को याद रखना है कि ये मूर्तता से अमूर्तता की तरफ बढ़ता है, ठीक है। सबसे निचला पायदान क्या है और सबसे ऊपर क्या है, आम के एग्जाम्पल से याद रहेगा, ठीक है। याद रखना लिखा हुआ सबसे ऊपर है, चित्र सबसे ऊपर नहीं है। आ गया जी? हाँ वहां कर दो, फिर सवाल लगाएंगे और आप मूल्यांकन करेंगे, मैं भी मूल्यांकन करूंगी। ओके।
पहला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में एकीकृत शिक्षा का इस्तेमाल होने वाला एक लोकप्रिय मॉडल है? सेल्फ कंटेन्ड क्लासेस या फिर resource room? DSSSB प्राथमिक शिक्षक भर्ती में 2019 में ये सवाल आया है, ठीक है। तो इसका आंसर है दोनों, इनमें से कोई भी नहीं, पहला या दूसरा। हम्म, तो सभी बच्चे क्या दे रहे हैं इसका जवाब? ए दे रहे हैं। हाँ देखिए दोनों है इसका जवाब, बोथ। हम्म, अब ये बोथ कैसे है? सेल्फ कंटेन्ड क्लासरूम वो होता है कि एक ऐसी कक्षा जिसके अंदर आपकी देखिए बहुत सारा सामान है, वहाँ पे दो अलमारी भी दे रखी है जो किताबों से भरी हुई है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल भी है, और साथ ही साथ एक आपका रिसोर्स रूम अलग से भी बना रखा है जो आपका क्लासरूम लाइब्रेरी हो सकता है, या फिर एक ऐसा कमरा जिसमें बच्चों के खिलौने विलौने हैं, बहुत सारी बातें। तो दोनों चीज़ें हैं, ठीक है। क्लास में भी सामान होगा, अलग से भी कमरे में होगा, अब दोनों चलता है, ठीक। सेकंड, अब ऐसे सवाल अगर आएंगे तो आप देखिए आपका सिलेक्शन कौन रोक सकता है? कोई नहीं रोक सकता। एक शिक्षक अपने छात्रों को खगोल विज्ञान और खगोलीय पिंडों के बारे में पढ़ाना चाहता है, उसे इस उद्देश्य के लिए निम्नलिखित में से किस स्थान पर एक स्थानीय दौरा आयोजित करना चाहिए? संग्रहालय में, म्यूजियम में, बोटेनिकल गार्डन में, या फिर मत्स्यालय यानी एक्वेरियम वहां पे, या तारामंडल में, है ना। तो यहाँ पर है भी चाचा नेहरू वाला दिल्ली में, तो सौर मंडल में टिम टिम, ये गाना भी आज भी बचपन की यादें दिला देता है। तो तारामंडल में ले जाएंगे, है ना, प्लेनेटेरियम में, तो वही है इसका आंसर। बताओ, DSSSB प्राथमिक भर्ती का सवाल है, आसान है ना, कर लोगे ऐसे सवाल? और देखो क्लास में हमने करी ही हैं ये बातें। आगे, which of the following can be used with story based work? निम्नलिखित में से किसका उपयोग कहानी आधारित कार्य के साथ किया जा सकता है? लय तथा गीतों का, वीडियो को रिकॉर्डिंग करना, चलो भाई वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, ठीक है, दोनों, कोई भी नहीं, ये सेकंड ऑप्शन सही है, neither one nor two, both सही है या वन सही है। हम्म, तो सबके आंसर तुषार, वारिस, एकता, आकांक्षा, बहुत अच्छे रोहित। हम्म दोनों का यूज करेंगे हम। आप कहाँ चल दिए सवाल जी? ठीक है, क्योंकि देखिए जब हम गानों का प्रयोग करेंगे वो भी बढ़िया है, है ना, और वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर लेंगे वो भी अच्छा है, दोनों अच्छे हैं, तो अच्छा आसान सा एक आंसर आ गया, है ना। फोर्थ, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम सामग्री शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के लिए कक्षा में अध्यापक द्वारा प्रयुक्त होने वाली प्रक्षेपित सहायक सामग्री है? देखिए प्रक्षेपित सहायक सामग्री है, अभी हमने किया था प्रोजेक्टिव एड, जिसमें प्रोजेक्टर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो चौक बोर्ड में हम कौन सा प्रोजेक्टर यूज करते हैं? क्लियर क्यों नहीं दिख रहा भाई, मैंने जूम कर रखा है। लो हिंदी वाला कर देती हूँ अगर इतना वो है, बस। चलिए बताइए आंसर। डन डना डन डन। आज करा है ना हमने, प्रक्षेपित सामग्री क्या होती है जिसमें हमारा प्रोजेक्टर का यूज होता है। चौक बोर्ड में हम कोई प्रोजेक्टर लगाते हैं? नहीं। क्षेत्रीय भ्रमण में प्रोजेक्टर लेके घूम रहे हैं? नहीं। फोटोग्राफ में भी नहीं। तो लॉजिक से भी इस आंसर की तरफ पहुंच सकते हो। ड है इसका आंसर, एपिडियास्कोप। एक डब्बा सा होता है जिसमें मैंने बताया था स्लाइड लगा दोगे या फिर आप एक फोटोकॉपी वाला जो पेज होता है ना वो भी काट के लगाओगे तो वो बड़ा करके दिखा देता है, जूम कर देता है। हम्म होमवर्क है एपिडियास्कोप का चित्र देखना क्लास खत्म होते ही, ठीक। आगे, निम्नलिखित में से कौन सा श्रव्य दृश्य सामग्री का एक उदाहरण है जिसका उपयोग कपास उद्योग के संदर्भ में किया जा सकता है? कपास उद्योग के बारे में पढ़ाते समय शिक्षक छात्रों को एक वीडियो क्लिपिंग दिखा सकता है जिसमें उद्योग के विभिन्न चरणों को दर्शाया जाता है। तो ये तो ठीक है। हाँ, इतना लंबा सवाल DSSB में भी आता है, सिर्फ सीटेट ने हक नहीं ले रखा लंबे लंबे सवाल देने का, है ना। कपास उद्योग के औद्योगिक केंद्रों के स्थानों को दर्शाने के लिए चित्रों तथा मानचित्रों वाले एक चार्ट का प्रयोग करना, ये भी ठीक है। कपास के विभिन्न उपयोगों पर छात्रों के बीच एक चर्चा का आयोजन करना। अब आप सभी बच्चे इसका क्या आंसर दे रहे हो, जल्दी से बताओ।
ओनली वन, चतुर्नार वन दे रही हैं। <laughs> चतुर्नार गलत है भाई ये वाला, तो तीनों सही नहीं है इसमें, नहीं है सही, ध्यान से देखिए, ऐसे लंबे सवालों में ऑल नहीं है। चर्चा कर रहे हैं हम तो हम कौन सी ऑडियो विजुअल एड का प्रयोग कर रहे हैं, कहाँ कर रहे हैं, चर्चा में कौन सी एड यूज होती है मुझे बताइए, मैंने तो देखी नहीं। अरे हम ऐसे बेसिक सवाल गलत कराते हैं, कॉन्फिडेंस की जब ओवर मात्रा होती है, है ना, तो थर्ड नहीं आएगा, वन एंड टू आएगा, तो बी है इसका आंसर, ठीक है, क्योंकि यहाँ देखिए श्रव्य दृश्य सामग्री का उदाहरण बताना है, तो वन और टू में है वो, है ना। आगे, which of the following can be used to accomplish story based work? निम्नलिखित में से किसका उपयोग कहानी आधारित कार्य के साथ किया जा सकता है? एनिमेटेड कहानियां, है ना, वृत्तचित्र, डॉक्यूमेंट्रीज जो हमारी यूज होती है, तो दोनों हम यूज कर सकते हैं क्या? क्वेश्चन ध्यान से नहीं देखा समृद्धि, यही तो बातें हैं, छोटी छोटी चीजें नंबर ले जाती हैं। और DSSSB तो अगर एक गलत करोगे ना तो पॉइंट टू फाइव आपके सही को भी ले जाएगी, तो ये बात हो जाती है, ठीक है। तो इसमें देखिए दोनों का ही आप प्रयोग कर सकते हैं, तो इसलिए इसका आंसर आ जाएगा अपना बी। फिर से एक सवाल 2019 में प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आया, पर्यावरण अध्ययन में शिक्षण अधिगम के लिए निम्नलिखित में से कौन से संस्थागत संसाधन हैं, है ना बेटा। संस्थागत संस्थान वो होते हैं यानी कि इंस्टीट्यूशनल रिसोर्सेज, यानी ऐसे इंस्टीट्यूशंस जिनको आप यूज कर सकते हो, ऐसे संसाधन, जैसे आपकी कोई हॉस्पिटल हो गया या पोस्ट ऑफिस हो गया, पुलिस वाला हो गया का मतलब जो थाना है वो हो गया। जूम कर दूं, लो हिंदी मीडियम वाला कर दूं, चलेगा बस। तो पौधशाला यानी नर्सरी सही है, डैम पे भी सही है, है ना, बस रिस्क ना हो, बच्चों को ध्यान से ले जाओ तो। और पोस्ट ऑफिस भी सही है, वेटरनरी हॉस्पिटल यानी पशु चिकित्सालय ये भी सही है, तो अपना चारों वाला ऑप्शन ए कतई सही है। ऑल बी कैसे गुंजन, तू क्यों छोड़ दिया? डैम के ऊपर ले जाके हम सिखा, संसाधन ही है डैम, बच्चे को हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी या फिर मतलब ये जो पानी से जो बिजली बनती है वो सिखा सकते हैं कि इतनी ऊपर से गिरता है पानी, है ना। जैसे कि आ, कुछ राज्य हैं वहाँ पे ये प्लांट्स लगे हुए हैं, तो बच्चों को वहाँ ले जा सकते हैं, मगर ध्यान से, है ना।
निम्नलिखित में से क्या शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के लिए कक्षा में अध्यापक द्वारा प्रयुक्त होने वाली दृश्य श्रव्य सहायक सामग्री नहीं है? ठीक है, ऐसे सवाल आते हैं। अब इसमें गलती मत करना, इसको ध्यान से लगाना, ऐसे बताना एट का आंसर ये, ठीक। हम्म, कंप्यूटर सहायक सूचनाएं, ग्राफ, टेलीविजन या फिल्म। बहुत बेसिक है, मगर मुझे पता है एक दो इसको पक्का गलत करेंगे, पकड़ती हूं मैं उनको, कौन कर रहा है गलत ये। हाँ ये शशि, क्या बात, एक ऐसे लगा दिया। हाँ तुषार का सही है। हाँ देखिए ना, ऑडियो विजुअल एड में देखिए फिल्म तो आएगी आएगी, उसमें सुनाई भी देता है, दिखाई भी देता है। टेलीविजन में भी यही होता है। कंप्यूटर सहायक सूचनाएं, अगर आपको वीडियो क्लिप दे दी कोई, ठीक है, तो उसमें दोनों बातें आ गई ना। मगर अपना जो ये ग्राफ है, ये तो अखियों का खेल है ना, अखियों से देखते हो ग्राफ को, ग्राफ चढ़ रहा है, है ना, लाइव बढ़ रहे हैं, ग्राफ बढ़ रहा है ना, ठीक है। तो इसका आंसर आपका ब है। आगे, Which of the following is not an audio aid used by a teacher in the classroom? निम्नलिखित में से कौन सी कक्षा में अध्यापक द्वारा प्रयुक्त होने वाली श्रव्य सहायक सामग्री नहीं है? ग्राफिक में आएगा ग्राफ। हम्म, बिल्कुल सही बोला आपने। रेडियो ब्रॉडकास्ट, ये तो सुनने का मामला है क्या? कान थोड़े, चलो इयरिंग्स पहना देते <laughs> कान तो लग नहीं रही है, खैर ठीक है, किसी के कान ज़्यादा ही मरोड़ दिए हैं ऐसा लग रहा है। कैसेट है, सीडी प्लेयर है या मॉडल है? जल्दी से देखिए, जब हाँ चतुर नार फंस गई भाई, श्रव्य सामग्री पूछ रही हूँ और मॉडल्स लिख रही हो। अरे रेडियो ब्रॉडकास्ट, श्रव्य यानी सुनने वाला भाई, तो रेडियो ब्रॉडकास्ट तो सुनते ही हैं हम, ऐसे बेसिक सवाल क्या लिख रहे हो? तो ये तो ठीक है, कैसेट को भी सुनते हैं, सीडी प्लेयर को भी सुनते हैं, मॉडल को थोड़ी सुनते हैं, मॉडल को देखते हैं। हम्म, तो ये गलत है, ये आंसर है। अब ये बताइए, आज की कक्षा जो हमने की है, सवाल उसी से है ना? बस टेंथ, टेंथ आप होमवर्क में करेंगे, लंबा सा सवाल है, ठीक है। इलेवेंथ भी आपका होमवर्क में रहेगा, स्क्रीनशॉट ले लेना, बाकी पीडीएफ में आपको अवेलेबल कराऊंगी और क्लास के बाद मुझे बताओगे, ठीक।
ट्वेल्व भी आपका होमवर्क है, थर्टीन भी होमवर्क है, फोर्टीन एजरडेल का योगदान क्या है, ये छोटा सवाल है, इसको कर लेते हैं, फिर क्लास हैंडओवर करेंगे आगे। हम्म, खत्म नहीं हुई, thank you बोल के कहाँ जा रहे हो, दो क्वेश्चन अभी और कराऊंगी। The contribution of Edgerdale is, Edgerdale का कंट्रीब्यूशन ये है कि इन्होंने अनुभव का शंकु दिया है, अनुभव का चक्रा दिया है, अनुभवजन्य सीखने की अवस्था दी है या अनुभवजन्य शिक्षण दिया है। तो शंकु दिया है इन्होंने, कोन दिया है, आइसक्रीम वाला कोन याद कर लो, अब गर्मी आ रही है खूब खाओगे, है ना। तो अनुभव का शंकु दिया इन्होंने। The top most point of a experience cone, एक अनुभव शंकु के शीर्षतम बिंदु क्या है? सार शिक्षण सहायक सामग्री, ठोस शिक्षण सहायक सामग्री, प्रदर्शनी सामग्री या फिर कोई भी नहीं। सबसे ऊपर क्या आता है? मूर्त चीज आती है या अमूर्त आती है? आम का हमने क्या लिखा था? मैंगो लिखा हुआ आता है, तो यानी कि आपका वर्बल चीज लिखी हुई आती है जिसको आप पढ़ते हैं, तो वो एब्स्ट्रैक्ट होती है ना। पढ़ना तो अमूर्त शब्दों मतलब चिन्हों से अर्थ निकालना होता है, तो सबसे ऊपर अमूर्त आएगा। और अमूर्त हमारा कहाँ है? इंग्लिश मीडियम देख लेते हैं, हिंदी में अगर ट्रांसलेशन सही नहीं है, go for English, go for English, याद रखिएगा मेरी ये बात। डी ट्रिपल एस में ट्रांसलेशन का बहुत पंगा रहता है, पियाजे को पिगलेट पिगलेट करके उन्होंने कई जगह दे रखा है, ठीक है। कहीं फिर सोचोगे ये पिगलेट क्या था, वो पियाजे को ही पिगलेट ट्रांसलेशन कर रखा था। तो पंद्रह का अपना ए आ जाएगा। सोलह, शिक्षण मशीन का जनक किसे कहा जाता है? तो वो हमारे प्रेसिस साहब है, ये आज हमने कर लिया। तो it does not matter how slowly you go as long as you do not stop. ये मैटर नहीं करता चाहे आप कितनी धीमी गति से चले, बस ये है कि रुकना नहीं है, थमना नहीं है, पढ़ते रहना है। ये एक दौर है, ये एक दौर है जो जिस जो मेहनत का है आपका, तो रोज करिए, जमकर पढ़िए। और कल हम करेंगे शिक्षण के प्रतिमान पार्ट वन। आज की कक्षा में कुछ समझ में ना आया हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, और क्लास जैसी लगी हो बता देना। और सवाल देखिए ऐसे ही बनेंगे, बाकी आप प्रैक्टिस खूब कीजिए। और आज के लिए फिर बच्चों इतना ही, गुड नाइट।